हाय एवरीवन, वीडियो के थर्ड एंड लास्ट पार्ट में आपका स्वागत है। अभी बहुत सारे सवाल बाकी है और कोई टाइम वेस्ट नहीं करते, डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल जो है, गुड मॉर्निंग मैम, मेरी बहन की एज 30 साल है, उनको posterior chronic fissure in ano का प्रॉब्लम है, यानी कि लेटरिन के रास्ते में कट लगा होता है, उसकी समस्या है। इन्होंने इन्होंने तीस पाँच दो हज़ार उन्नीस को चेन्नई अपोलो में इसका ऑपरेशन किया। सात आठ महीने सब ठीक रहा, लेकिन उसके बाद से उसको स्टूल के साथ ब्लड आना शुरू हो गया। गुवाहाटी में एक सर्जन को दिखाया, उन्होंने प्रोक्टोस्कोपी करके बोला one polyp is seen in anal canal. अब हर रोज़ लैटरिन जाने से ब्लड आता है, हम लोग क्या करें, कुछ उपाय? कुछ नहीं करना है आपको, कोई ये फिशर फिशर ना, फिशर की कंडीशन में तो ऑपरेशन कराया भी मत करो, ऑपरेशन हमेशा ही फेल होते हैं, ठीक है। ऑपरेशन फिशर लैट्रिन की रास्ता के एनाल कैनाल के ऑपरेशन हमेशा ही फेल होने वाले हैं, ध्यान रखो। यदि कोई कैंसर वगैरह की प्रॉब्लम नहीं है, कोई ट्यूमर वगैरह नहीं है, तो प्लीज़ सर्जरी मत कराना, किसी ना फिशर में, ना पाइल्स में, ना फिस्टुला में, इन सब में ऑपरेशन मत कराना। ट्रीटमेंट आपको बता रही हूँ, दिन में दो बार सुबह शाम खाना खाने के बाद त्रिफला का प्रयोग एक गिलास गर्म पानी के साथ करना है। सुबह शाम खाना खाने के बाद एक चम्मच की मात्रा में त्रिफला, त्रिफला पाउडर गुनगुने पानी के साथ सेवन करना है, ठीक है। दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम पुनर्नवारिष्ट, पुनर्नवारिष्ट, पुनर्नवारिष्ट दस दस एम एल की मात्रा में आधे कप पानी में मिला के दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद आपको प्रयोग करना है, ठीक है। पेट, पेट में जो ये दिक्कत रहती है उसके लिए एरंड तेल की आपको मालिश करनी है। पेट के ऊपर एरंड तेल, कैस्टर ऑयल की आपको मसाज करनी है दिन में दो बार। खाली पेट मसाज करनी है तो एक बार सुबह मसाज कर लीजिएगा और दूसरी बार दोपहर में जब भी खाना खाने के बाद तीन चार घंटे हो चुके हैं तब आप इसकी मसाज कर लीजिए, ठीक है। तीसरी एक चीज़ है, यदि आपके पास सुविधा हो तो आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाकर अनुवासन बस्ती, अनुवासन बस्ती आपको प्रयोग करनी है और अनुवासन बस्ती में से भी मात्रा बस्ती दस एम एल की मात्रा में, ठीक है। अब ये आपको समझ में नहीं आएगा कि कैसे करनी है, तो यदि आपके पास अवेलेबल हो तो किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाकर आप मिल लीजिए। ये आपको केवल सीखना है उनसे कैसे की जाती है। मात्रा बस्ती खुद प्रयोग की जाती है, इंसान खुद अपने आप से प्रयोग करता है, लेकिन कैसे प्रयोग करना है, उसको कैथेटर वगैरह कैसे लगाना है, ये आपको आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाके देखना पड़ेगा, ठीक है। आयुर्वेदिक डॉक्टर से मिलिए, वो आपको खुद बता देंगे कि इसका एक पाइप होता है, एक नली होती है जो आपको खुद अपने हाथ से लैट्रिन के रास्ते में डालनी होती है और फिर एक मेडिसिन होती है जो आपको पुश करनी है। तो ये मात्रा बस्ती का आपको लगातार प्रयोग करना है पंद्रह दिन तक। पॉलिप वॉलिप की कोई ट्रीटमेंट, कोई ज़रूरत नहीं है, आपको प्रॉब्लम बिल्कुल सही हो जाएगी। तीखा खाना और मिर्ची, तीखा खाने से मतलब दालचीनी, काली मिर्च, ऐसी चीज़ें जिनका स्वाद तीखा होता है, और लाल और हरी मिर्च, ये आपको बंद करनी है, ठीक है। सिंपल सा ट्रीटमेंट है, कोई ऑपरेशन ऑपरेशन कराने की जरूरत नहीं है, सब पैसे लूटने के तरीके होते हैं, कुछ नहीं होता उससे।
अगला सवाल है इसके बाद में, ये लंबा चौड़ा सवाल है, नहीं लंबा चौड़ा नहीं है, ये छोटा सवाल है। एक तो ना लोगों के साथ बड़ी दिक्कत है, किसी में ट्रीटमेंट, कभी ट्रीटमेंट भेजेंगे, किसी में हाई हेलो भेजेंगे, मुझे ढूंढने में बड़ी परेशानी होती है। अगला सवाल उन्होंने पूछा है, नमस्ते मैम, मैम मुझे पिछले एक साल से एक ही जगह पर बाल बार बाल तोड़ हो जाता है, शायद गांठ है, बाल तोड़ का सही करने का कोई उपाय बताएं। यदि आपको, अभी मैंने बोला कि सर्जरी बेवकूफ़ी वाली चीज़ है, अब आप बोलोगे ये देखो, यदि आपको एक ही जगह पर बाल बार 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 बाल तोड़ हो रहा है तो इसका मतलब है जो हेयर, जो रूट है, है ना, जो ये हेयर होते हैं हमारे शरीर पे, इनके अंदर एक रूट होती है जहाँ से वो उगते हैं, उसके अंदर आपको इन्फेक्शन है, ठीक है। अब इस कंडीशन में आपको ऑपरेशन कराना पड़ेगा। वो जहाँ पर बार बार हो रहा है उसको वो आ, कोई बहुत बड़ा ऑप्शन नहीं है, बड़ा ऑपरेशन नहीं है, है ना, सिंपल सी निडल से उसको प्रिक कर देंगे और वहाँ का इन्फेक्शन निकाल लेंगे, यदि एक ही जगह पे बार बार हो रहा है, ठीक है। अगर कभी कभी हो जाता तो स्किन की प्रॉब्लम थी, कभी यहाँ हो गया कभी वहाँ हो गया, इसका मतलब स्किन की इन्फेक्शन है। पर एक पर्टिकुलर जगह पर ही बार बार हो रहा है, इसका मतलब जो हेयर रूट है वो इन्फेक्टेड है और हेयर रूट को आपको निकलवाना पड़ता है। तो इस पर्टिकुलर केस में आपको ट्रीटमेंट में मेडिसिन से फ़ायदा नहीं होगा, आप सर्जन के पास जाइए, या सर्जन के पास भी नहीं, किसी भी डॉक्टर के पास आप खुद पर्सनली जाकर मिलिए, वो कोई सर्जरी वाला भी नहीं है, सिंपल सा ट्रीटमेंट है, निडल से वहाँ से उसको निकाल के ऐसे प्रिक विक करके उतना उतना एरिया निकाल देते हैं, कोई बहुत सीरियस सर्जरी नहीं है, कोई भी डॉक्टर कर देगा। तो प्लीज़ जाकर मिल लीजिए और डॉक्टर से एक बार ट्रीटमेंट करा लीजिए। सॉरी आपको कोई ट्रीटमेंट नहीं बता पाई, पर उसके लिए ज़रूरी है। अगला सवाल है, अब मैं थोड़ा जल्दी जल्दी आंसर कर रही हूँ, तीन वीडियोस हो गए, लेकिन हाँ मैं आंसर पूरा करूँगी, है ना। I am facing erection dysfunctional from last, ये इंटरेस्टिंग सवाल है, देखो, erection dysfunctional from last three days, तीन दिन से इनको इरेक्शन की डिस्कम्फर्ट वाली प्रॉब्लम हो रही है। फ्रॉम सेकेंड मई, दो मई को इन्होंने मुझे पेमेंट किया था। Suddenly my erection is not taking, I request you to share Ayurvedic medicine. देखो यार, इस चीज़ को समझो, यदि आपको पहले से कोई प्रॉब्लम होती तो लंबे समय पर आती, धीरे धीरे प्रॉब्लम डेवलप होती। अचानक से ही आपको इरेक्शन नहीं आ रहा है तो that mean आप उसके, आप मेंटली उस चीज़ के लिए नहीं हो, प्रॉब्लम है उस चीज़ में, या आपका जो पार्टनर है उसके साथ आप इमोशनली कनेक्ट नहीं हो। आप फिजिकली उसके साथ सेक्स करना चाहते हो लेकिन आप मेंटली उसके साथ सेक्स नहीं करना चाहते, ये बहुत बड़ा अंतर होता है और इस चीज़ को समझना पड़ेगा आपको। इस पर्टिकुलर कंडीशन में मेडिसिन से कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस चीज़ को अगर आप समझ लोगे क्या प्रॉब्लम आ गई है, यदि आपकी कोई वाइफ है, मतलब जिसके साथ भी आपने संबंध बनाने की कोशिश करी, वहाँ पर क्या प्रॉब्लम आई है, इस चीज़ को समझना पड़ेगा। कई बार कोई सामने वाला व्यक्ति कोई ऐसी बात बोल देता है जो आपको हर्ट कर जाती है, या खुद ही अपने दिमाग में कोई थॉट आ जाता है जो परेशान करता है, पर कुछ ना कुछ साइकोलॉजिकल है, इसमें मेडिसिन कुछ भी काम नहीं करेगी।
अगला सवाल इसके बाद, हम्म, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल था और बहुत लंबा सवाल था। अरे यार, इनका बत्तीस साल के युवक हैं, इन्हें 2011 में ट्रेन में हादसा हुआ था, ठीक है, 2011 में, जिसमें मैंने अपना सीधा पैर लॉस्ट कर दिया। एक साइड का सीधा पैर इनका है वो काट दिया गया, वो ख़त्म हो गया। उसके बाद इन्हें जयपुर फुट लगाया गया। जयपुर फुट मतलब जो नकली पैर, नकली पैर लगाते हैं ना, वो लगाया गया। अब 2013-14 से मुझे शरीर में कभी सीधे तरफ कभी बाएं तरफ चोटी से पैर तक दर्द होता है, ठीक है, मतलब दोनों साइड में कभी-कभी दर्द होता है। कब्ज की पिछले चार पाँच साल से भयंकर समस्या है, भगंदर की समस्या भी है, कभी-कभी घबराहट आदि भी होती है, साथ में कफ की समस्या है। शादी हो चुकी है लेकिन दाम्पत्य जीवन में शीघ्र पतन की समस्या की वजह से शर्मिंदा होना पड़ता है। जिंदगी में घोर निराशा हो गई है, कभी-कभी जीने का मन नहीं करता, शरीर में दर्द असहनीय हो जाता है, ऐसा कोई अंग नहीं जिसमें दर्द ना हो। कृपया उचित मार्गदर्शन करने का श्रम करें। ओह, इसको देखो आप ट्रीटमेंट नोट करो डायरेक्टली। पहली चीज़ तो आपको अपनी कब्ज़ की समस्या को ठीक करना है। कब्ज़ की समस्या को ठीक करने के लिए रात को सोने से पहले पाँच ग्राम की मात्रा में कायम चूर्ण खाइए। पाँच ग्राम की मात्रा में कायम चूर्ण आपको लेना है रात में सोने से पहले। दोनों टाइम खाना खाने के बाद द्राक्षा सव का आपको प्रयोग करना है। द्राक्षा सव दस दस एम एल की मात्रा में सुबह शाम खाना खाने के बाद आपको प्रयोग करना है। भगंदर की जो समस्या है, जो फिस्टुला की समस्या है, उसके लिए आपको त्रिफला गुग्गुल का सेवन करना है। आप क्या करिए, इसको ध्यान से सुनिएगा थोड़ा, ठीक है। त्रिफला गुग्गुल की चालीस टैबलेट, एक टैबलेट होती है इसकी 500 मिलीग्राम की, तो त्रिफला गुग्गुल की आपको 40 गोलियां लेनी है। इसी के साथ में, ठीक है, दूसरी जो इसी के साथ में लेनी है वो है योगराज गुग्गुल। योगराज गुग्गुल की भी 40 गोलियां आपको लेनी है और साथ में लेना है आपको आरोग्य वर्धनी वटी, उसकी भी 40 गोलियां, ठीक है। त्रिफला गुग्गुल, योगराज गुग्गुल और ये आरोग्यवर्धनी वटी, तीनों की 40-40 गोलियां लीजिएगा। टोटल मिला के कितनी हो गई, 120 गोलियां। इन 120 गोलियों को आप मिक्सी के छोटे से जार में आप क्रश कर लीजिए। यदि आपके पास मिक्सर नहीं है तो आप नॉर्मल चौकी बेलन पे भी इसको क्रश कर सकते हैं। जितना महीन और बारीक पिसेगा उतना आपके लिए अच्छा है, ठीक है। तो इसको अच्छे से पीस लीजिए। उसके बाद जो ये पाउडर बना इसकी 20 इक्वल अमाउंट की पुड़िया बना लीजिए। 20 इक्वल अमाउंट की पुड़िया बनेगी। एक एक पुड़िया सुबह शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी के साथ में आपको सेवन करना है। <clears throat> इसको अच्छे से समझ के मेडिसिन बनाइएगा। तीन मेडिसिन है, तीनों की 40-40 गोलियां लेनी है। 120 गोलियां हो गई। इसको इकट्ठे मिक्सचर में जाके पीस दीजिए। एक कटोरी में पूरा सामान जो मेडिसिन बनी उसको निकाल लीजिए। इसकी बीस ट्वेंटी इक्वल अमाउंट की पुड़िया बना लीजिए। एक एक पुड़िया सुबह शाम खाना खाने के बाद आपको प्रयोग करनी है, ठीक है।
रात को कायम चूर्ण, ये वाली मेडिसिन का प्रयोग करना है। एक और चीज़ है, वो है सुबह सुबह खाली पेट अविपत्तिकर चूर्ण का आपको सेवन करना है। भगंदर की समस्या में यदि पस पड़ गया हो, यदि पस पड़ गया हो तो फिर आप आयुर्वेदिक डॉक्टर से संपर्क करके क्षार सूत्र का प्रयोग करें, ठीक है। यदि पस नहीं पड़ा है तो ये जो मैंने आपको मेडिसिन बताई इससे ये घाव अच्छे से भर जाएगा, ठीक है। इतना ध्यान रखिए, कोई ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो हाथ पैरों में दर्द उठता है वो सब आपकी कब्ज़ और भगंदर के कारण है। और वैसे भी भगंदर में इतना सीवियर दर्द होता है, भगंदर में क्या हो जाता है, एनाल कैनाल के अंदर एक घाव हो जाता है। अब एनाल कैनाल बहुत सेंसिटिव ऑर्गन है, यहाँ पे नर्व सप्लाई बहुत ज़्यादा होती है। जब यहाँ घाव होता है, जब यहाँ पेन उठता है तो उसका असर पूरे शरीर पे पड़ता है। एनाल कैनाल में यदि चींटी भी काट जाए किसी व्यक्ति को तो उसको सिर में भी दर्द होगा, हाथ पैरों में भी दर्द होगा, हर जगह दर्द होगा। ये बहुत ही ज़्यादा पेन सेंसिटिव ऑर्गन होता है। तो आपको भगंदर की वजह से, कॉन्स्टिपेशन की वजह से प्रॉब्लम हो रही है, हाथ पैर में दर्द हो रहा है। शीघ्र पतन की समस्या का ट्रीटमेंट मैं कई बार बता चुकी हूँ, केवल आपको रिलैक्सेशन की ट्राई करना है। कोई मेडिसिन लेने से शीघ्र पतन यानी कि प्रीमेच्योर इजैकुलेशन ठीक नहीं होता। केवल और केवल आपको अच्छी लाइफ स्टाइल फॉलो करना है, अपने दिमाग को रिलैक्स करना है, रेगुलर एक्सरसाइज करनी है, मेडिटेशन करना है, बुक्स पढ़नी है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको करनी है। हेल्दी डाइट लेना है और अपनी वाइफ के साथ में अच्छे कम्युनिकेशन पर आपको जोर देना है। कम्युनिकेशन अच्छा होगा तो सेक्सुअल लाइफ अपने आप अच्छी होगी। अगले सवाल के ऊपर आगे बढ़ते हैं। इन्होंने 16 वर्ष से लेकर 23 वर्ष तक अपनी गर्लफ्रेंड के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप में थे। ये एक दिन में दो बार सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाते थे। उसके बाद इनका दो ब्रेकअप हो गया। ब्रेकअप के बाद ये मस्टरबेशन करने पर कर, करने लगे। कुछ दिन पहले इन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड से मुलाकात करी, पुरानी एक्स गर्लफ्रेंड से मुलाकात करी। जब गर्लफ्रेंड से मुलाकात करी तो उनके बीच में सेक्सुअल रिलेशनशिप बनी, लेकिन इनको प्रीमेच्योर इजैकुलेशन हो गया। केवल 2-3 मिनट में ही इनको ऑर्गाज्म आ गया, इन्होंने इजैकुलेशन कर दिया। अब इनको लगता है कि सीवियर मस्टरबेशन के बाद से ये प्रॉब्लम हो गई है और काफ़ी प्रॉब्लम है। जब किसी व्यक्ति के साथ पहले सेक्सुअल रिलेशनशिप हो तो कभी भी हमेशा के लिए ध्यान रखना, बाद में उस व्यक्ति के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप नहीं बनानी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट टिप दे रही हूँ हर व्यक्ति को लाइफ के लिए। कारण ये कि आपको हमेशा ईगो प्रॉब्लम आएगी। हाँ, उससे दोबारा प्यार हो गया हो, दोबारा रिलेशनशिप में आप लोग जाने लगे हो, वो एक अलग बात है, लेकिन सेक्सुअल रिलेशनशिप मत बनाना। क्यों? क्योंकि आपका सबकॉन्शियस माइंड सामने वाले को टॉर्चर और सामने वाले को जीतने और सामने वाले को थोड़ा सा नीचा दिखाने की कोशिश करेगा। आप इंटेंशनली नहीं करोगे, लेकिन आप सबकॉन्शियसली करोगे। हर व्यक्ति, हर रिलेशनशिप में होता है, जब कोई व्यक्ति अलग होते हैं तो चाहे जितना इमोशनली अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, म्यूचुअल हो, सब हो, लेकिन कहीं ना कहीं सामने वाले से गुस्सा रहता है, सामने वाले के ऊपर चिढ़ रहती है। तो जब आप दोबारा उसके साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाते हो तो उसको जीतने की, उसको टॉर्चर करने की, उसको बताने की कि देखो मैं कितना अच्छा था और तुमने मुझे छोड़ के कितना बुरा किया, ये वाली मेंटेलिटी रहती है। तो जब ये इस मेंटेलिटी के साथ में, टेंशन के साथ में इंसान सेक्स में जाता है तो हमेशा ही सेक्सुअल प्रॉब्लम हो जाती है। आपको कुछ नहीं करना है, ये सबकॉन्शियस प्रॉब्लम है, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं हुई है, ना ही उस गर्लफ्रेंड के साथ में बात <clears throat> करने से, ना ही आपको मस्टरबेशन करने से कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। इस चीज़ को भूल जाओ, एक इंसिडेंट समझ के भूल जाओ, हेल्दी लाइफ स्टाइल के ऊपर ध्यान दो और इस पर्टिकुलर घटना को अपने दिमाग से निकाल दो। अब आपके साथ पता है क्या दिक्कत होगी, अब आप किसी और के साथ भी सेक्स करोगे तो आपके दिमाग में ये चीज़ रहेगी कि यार उस टाइम पे मेरे को प्रीमेच्योर इजैकुलेशन हो गया था, फिर आपके दिमाग में वो चीज़ चलती रहेगी। ये होता है, ये माइंड का बड़ा खतरनाक गेम है और इस गेम को जितना जल्दी समझ लोगे, इससे निकल आओगे ना, उतना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। सेक्स की चीज़ को हमेशा एंजॉय करना चाहिए, ये किसी की भी व्यक्ति के साथ में कंपैरिजन करने की चीज़ नहीं है। ये मोमेंट है जो दो इंसानों के बीच में होता है, खूबसूरत मोमेंट है, इसकी खूबसूरती को एंजॉय करो, इसको कोई काउंटिंग लेवल या कोई जीतने का तरीका मत बनाओ, ठीक है। कोई आपको ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। अगले सवाल के ऊपर आगे बढ़ते हैं। इनको इनको भूख नहीं लगती, पैर के तलवे में जलन होती है, स्किन ड्राई हो जाती है, स्किन पर मिर्ची सी लगती रहती है, कमजोरी थकावट होती है और इन्होंने मेरे को अपनी रिपोर्ट भी भेजी है, रिपोर्ट सारी नॉर्मल है। भूख नहीं लगती है, हाथ पैरों में जलन हो रही है, स्किन एलर्जी, स्किन पे ऐसा लगता है कि मिर्ची चल रही है। सुबह सुबह खाली पेट आपको अविपत्तिकर चूर्ण का प्रयोग करना है। अविपत्तिकर चूर्ण एक चम्मच की मात्रा में, पाँच ग्राम की मात्रा में सुबह शाम खाना खाने के बाद आपको सुबह सुबह खाली पेट आपको प्रयोग करना है, ठीक है। सुबह शाम खाना खाने के बाद द्राक्षा सब 10-10 एम एल की मात्रा में आधे कप पानी में मिलाकर आपको प्रयोग करना है। द्राक्षा सब 10-10 एम एल की मात्रा में सुबह शाम खाना खाने के बाद आधे कप पानी में मिलाकर आपको प्रयोग करना है, ठीक है। ये दो चीज़ें आपको प्रयोग करनी है। खाना खाने से पहले चित्रकादि वटी दो दो गोली खाना खाने से पहले प्रयोग करिए। चित्रकादि वटी जैसे ही आप खाओगे उससे आपको अच्छी भूख लगेगी, खुलकर भूख लगेगी, खाना आपका सही तरीके से पचेगा। रात को पेट साफ करने के लिए कायम चूर्ण का आपको प्रयोग करना है। रात को पेट साफ करने के लिए एक चम्मच की मात्रा में कायम चूर्ण का आपको प्रयोग करना है, ठीक है। आपकी सारी रिपोर्ट नॉर्मल आई है, आपको कोई दिक्कत नहीं है, केवल आपके शरीर में पित्त बढ़ा हुआ है। मैंने अपने कल वाले वीडियो में भी ये चीज़ क्लियर करी थी कि जब भी आपके शरीर में जलन होती है, चाहे हाथ पैरों में जलन हो, चाहे आंखों में जलन हो, तब हमेशा आपके शरीर के अंदर पित्त बढ़ा हुआ रहता है और पित्त को सही करने के लिए अविपत्तिकर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। कोई ज़्यादा आपको मेडिसिन एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
चलो भाई, ये था लास्ट सवाल। इस बार बहुत सवाल हो गए, तीन वीडियो बनाने पड़े। इस तरीके से मेरे पास और आए तो मुझे कुछ ना कुछ चेंज करना पड़ेगा, मुझे रेट बढ़ानी पड़ जाएगी। <laughs> चलो यार, थैंक यू सो मच इतने सारे कमेंट पूछने के लिए, इतने सारे सवाल पूछने के लिए। आई होप आप सबके मैं आंसर दे पाई हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाना, दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करना, कमेंट करना। यदि आपका कोई सवाल है तो आप फ्री वाले ऑप्शन में भी पूछ सकते हैं, कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। कमेंट करके पूछेंगे, वो ईमेल करके पूछेंगे तो उसके लिए आपको अकाउंट में पे करना पड़ेगा। अकाउंट की जो डिटेल है वो सारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। चलो यार, मैं ऑलरेडी बहुत ज़्यादा थकी हुई हूँ। ये कोरोना ने ना सारे डॉक्टर्स को पका के रखा हुआ है। मैं ये वीडियो किस तरीके से शूट कर रही हूँ ना, मैं भी मैं ही जानती हूँ। आप लोगों को वीडियो में कई जगह लगा होगा कि ये बिल्कुल टायर्ड है। मैं वास्तव में बहुत टायर्ड हूँ, लेकिन आप लोग ज़रूरी हो, वीडियो बनाना ज़रूरी है, इसलिए वीडियो शूट हो रहा है। चलो यार, bye bye, stay healthy and be happy, good bye.